वो रास्ता भूल जाती है, तभी उसे रास्ते में तीन ललके मिलते हैं, जो की ग्रैस स्टेसन पर होते हैं, ये तीनों जैनिफर से बाते करते हैं, और उसके साथ फ्लोट करने लगते हैं, वो लोग जैनिफर को घर का रास्ता बताते हैं, जैनिफर की पूछने के बाद उन लगए को ये समझ में आ जाता है कि जनिफर कहां रहती है। इसके बाद जनिफर उस घर में कोहर जाती है। जहां कि वो जाना चाहती थी। वहां पहुंचकर उसे काफी सुकून मिलता है क्योंकि ये जगा भीरभार वाले इलागे से काफी दूर थी। इसलिए यहां बोहुत करने के लिए जाती है तब वो देखती है वहां कोई नहीं है वह ऐसा सुचती है जैसे ये आवाजे हावा के कारण आई होगी इसके बाद वो फिर से वापस आती है और अपना ड्रिंग पीने लगती है लेकिन तभी उसका ड्रिंग उसके कपड़ों पर गिर जाता है इसके ब बाहर आती है तब वो फिर से जोगिंग करने लगती है घर आकर जब वो नल चालू करती है तब वो देखती है वहां से डंदा पानी आ रहा है इसके बाद वो पलंबर को कॉल करती है पलंबर यहां आता है और उस नल को ठीक कर देता है जैनिफर बहुत खुस होती है और वो आपस में बात कर ही रहे होते हैं तभी वो पलंबर वहां पहुंच जाता है ये वही है जो कि जनीफर के घर में गया था और उसके नल को ठिक किया था वो इन तीनों से कहता है जनीफर बहुत अच्छी है और उसने मुझे बहुत अच्छे से बात की ये तिनों उससे पूछते हैं क्या Jennifer अकेले रहती है ये लोग सोचते हैं अगर वो अकेले रहती होगी तब हम लोग भी वहाँ जाएंगे और उसका फाइडा उठाएंगे और वहाँ जाकर मस्ती करेंगे इसके बाद ये लोग आपस में काफी कुछ प्लान करते हैं इसके बाद ये लोग Jennifer के घर के आगे एक मरी ही पत्ची को फेक देते हैं Jennifer जब बाहर आती है तब उसे ऐसा लगता है जैसे स्टोर रूम से फिर से आवाजे आ रही है इसके बाद वो इस्टोर रूम के तरफ जाती है लेकिन इधर वो चारो लगते Jennifer के घर में गुज जाते है इसके बाद Jennifer अपने घर के अंदर आती है Jennifer को ये बात नहीं पता थी कि वो लगते पहले से ही अंदर आ चुके है वो लोग Jennifer से पूछते हैं तुम यहां अके लिए क्यों हो और यहां किसलिए आई हो Jennifer इन लोगों को बताती है मुझे नोवल लिखने के लिए एक सांस देगा चाहिए थी इसलिए मैं यहां आई हूँ उन्ही मेंसे एक लड़के का नाम Johnny था वो Jennifer के पास आता है और वो Jennifer को टॉर्चर करता है और वो बेस्बॉल का बैट उसके चेहरे पर सटा कर उससे बोलता है तुम अपने दान दिखाओ Johnny Jennifer के साथ बहुत अजीब हरकते करता है और वो उसके दान तोरने की कोसिस करता है यह सारे लोगे Jennifer पर हसते हैं और यह लोग उसका मजाक उडाते है Jennifer किसी तरह इन लोगों से भाग कर जेंगल में चली जाती है तभी उसे एक पुलिस वाला दिखाई देता है सरिफ के साथ एक बुढ़ा आदमी भी होता है सरिफ उस बुढ़े आदमी से कहता है तुम अपने घर चले जाओ इसके बाद वो सारे लगे तुरंट यहां पहुंच जाते है इसका मतलब यह है सरिफ भी इन लोगों साथ मिला हुआ है ये लोग चार थे ये लोग Jennifer के साथ काफ़ी गंडा भी हर्थ करते है इसके बाद ये लोग उसके साथ जबरजस्ती करते है इतना होने के बावजूद Jennifer हिम्मत चुटा कर यहां से भागने की कोशिस करती है इसके बाद ये लोग उसे पकड़ लेते है सरिफ Jennifer के पास आता है और वो उसके साथ जबरजस्ती करता है इसके बाद वो चार रलके भी ऐसा ही करते है ये लोग ऐसा करते हुए हस रहे थे जबकि एक आदमी इन सब का वीडियो बना रहा था अब Jennifer की हालत बहुत खराब हो चुकी थी वो धिरे-धिरे इन लोगा से दूर भागने की कोशिस करती है भागते हुए वो एक दुरिच पर पहुँच जाती है ये लोग Jennifer को मारने के लिए उसका पिछा कर रहे थे लेकिन Jennifer यहां से पानी में छलांग लगा देती है ये लोग ऐसा सुचते है जिया से Jennifer मर चुकी है इसके बाद वो Jennifer के घर में जाकर सारे सबुत मिटाते है और वो Jennifer के सारे समान को चला जते है ताकि किसी को भी बता ना चले कि Jennifer यहां आई थी ये लोग काफी तर यहां रहते हैं और ये लोग Jennifer को ढूनने की कोसिस करते हैं लेकिन इन लोगों को ना तो Jennifer मिलती है और ना है उसकी लास मिलती है इसके बाद ये लोग समझ जाते हैं कि जैनिफर की मौत अब हो चुकी है। इसके बाद ये लोग रिलैक्स फिल करते हैं। इसके बाद सभी लोग यहां से चले जाते हैं। सरिफ अपने घर पहुँचता है। जहां हम उसके बीवी को देखते हैं। वहाँ पर सरिफ की बेटी भी होती है। सरिफ अपने पत्मी और बेटी से बहुत अच्छे से बात करता है। लेकिन वो भूल गया था कि अभी अभी वो क्या करके आ रहा है। ये लोग काफी दिनों तक जैनिफर को ढूनने की कोसिस करते हैं। लेकिन इन लोगों को जैनिफर के बारे में कोई भी निउस नहीं मिलती है। और नहीं इन लोगों को जैनिफर की बॉड़ी मिलती है। एक दिन प्लमबर इन लोगों के पास जाता है। और वो इन लोगों से कहता है उसने जैनिफर का भूत देखा है। अभी इन लोगों के एक दोस्तिन के पास आता है और वो कहता है जो recording इन लोगों ने की थी वो किसी ने चुडा ली है यह बात सुनकर सारे लोग ड़ा जाते हैं और उस आदमें से सारे लोग गुस्सा हो जाते हैं यहीं से इन लोगों का बुरा वक्त शुरू हो जाता है और अब इन लोगों के साथ जो भी होने वाला था और बहुत ही बुरा था इन लोगों मैंसे एक आदमी रात में जब ये अपने घर में आराम कर रहा होता है तभी कोई मरा हुए एक पक्षी इसके दरवाजे पर फिकता है जैसा कि इन लोगों ने जैनिफर के घर में किया था उस आदमी को जैनिफर का चपल भी दिखाई देता है वहीं दुसरी तरफ हम लोग सेरिफ को देखते हैं जो कि अपने घर में होता है उसे वहाँ पर एक टेप मिलती है जिसके उपर स्टैनली का नाम लिखा होता है और यह वही लड़का था जो कि रिकॉर्डिंग कर रहा था सेरिफ को उस लड़के पर बहुत गुस्टा आता है उसे ऐसा लगता है जैसे स्टैनली नहीं इस रिकॉर्डिंग को उसके घर में भेजा है ताकि सेरिफ की करतूत, सेरिफ की बैटी और इसकी पत्नी जान जाए तब वो बहुत गुस्टा होकर स्टैनली के पास जाता है और वो इस टेप को स्टैनली के मुँँ में गुसा देता है इस चैनली सेरिफ से कहता है ये सब मेरा काम नहीं है और मैंने ऐसा नहीं किया है यहीं पर एक दूसरा लगका इन लोगों को समझाता है हम लोगों का एक दोस्त पलंबर गायब है और वो काफी लंबे समय से हमें नहीं मिला है और सायद उसी ने ऐसा किया होगा क्योंकि उसे अपने किया पर पच्टावा होता होगा उसने हमें एक दिन बताया था जैनिफर ने उससे बहुत अच्छे से बात की थी और उसी के कहने पर हम लोग जैनिफर के घर में गए थे इसलिए हमें पलंबर को ढूनना चाहिए और उसे ढूनतर मार देना चाहिए तरिफ यहां उसके बात मान जाता है और यह सारे लोग पलंबर को ढूनने लगते हैं इसके बाद हम लोग सरीफ को देखते हैं जो कि उस गोड़े आदमी को मार देता है जिससे जैनिफर ने इस घर को रेंट में लिया था सरीफ इस आदमी को इसलिए मारता है ताकि वो किसी को ये ना बताए कि जैनिफर यहाँ आए थी और वो अब मिसिंग है इसके बाद हम लोग उस पलंबर को देखते हैं जो कि अभी बेहोस है जब उसे होस में आता है तब वो देखता है जैनिफर उसके सामने बैठी हुई है जैनिफर उस पलंबर के गले में रसी डालती है और उसे भिहोस कर देती है वहीं हम स्टैनली के एक दोस्त को देखती है जिसरे कुछ आवाजे आती है और वो उस आवाज का पीछा करते हुए जाने लगता है इस स्टैनली भी उस आवाज को सुनते हुए वहाँ जा रहा था ये लोग चलते हुए उस तुटे घर तर पहुंच जाते हैं इसके बाद स्टैनली और इसकर साथी घर के अंदर जाते है स्टैनली के दोस्त घर के आगे से अंदर जाता है जबकि स्टैनली घर के पीछे से अंदर जा रहा होता है ताकि अगर जेनिफर घर के अंदर हुई तो ये दोनों उसे पकड़ सके स्टैनली घर के पीछे के रास्ते के तरब जा रहा होता है लेकिन तभी जैनिफर उसके सामने आ जाती है स्टैनली भी जैनिफर को देखता है उसे देखकर वो बहुत गुसा हो जाता है और उसके तरफ बढ़ में लगता है लेकिन जैसे ही वो अपना कदम आगे बढ़ाता है उसका पैर एक ट्रैप में फंस जाता है वो दर्थ की मारे जोर जोर चिलाने लगता है वो चिला कर अपने दोस्त को बुलाता है उसके आवाज को सुनकर उसका दोस्त जल्दी से वहाँ आ जाता है लेकिन जैनिफर पीछे से उसे मार दियती है और उसे मार कर बेहुस कर दियती है जैनिफर अब तीन आद्मियों का अपने कबजे में ले चुकी थी जैनिफर ने स्टैनली के दोस्त को एक बाद टरब के उबर बान दिया था और उस बाद टरब में पानी आ रहा होता है जबकि स्टैनली को जैनिफर ने जंगल में बान दिया था उसने पेंड के साथ उसे जोर से बान दिया था और Jennifer उसकी recording उसी तरह कर रही थी जैसा कि उसने Jennifer के साथ किया था इसके बाद Jennifer उसके मुँखे अंदर मरा हुआ चुहा डाल दती है इसके बाद वो मचली पकड़ने कर कांटा लाती है और उसके आँखों में डाल कर पिछे की पेंट से बान देती है ताकि उसकी आँख हमेशा खुली रहे इसके बाद वो मचलियों के कुछ टुकड़े करती है और वो मचलियों के टुकड़ों को स्टैनली के चेहरे पर लगा देती है ताकि चिल और कवगा इसके महग से यहां आ जाए इसके बाद हम लोग फिर से स्टैनली के उसी दोस्तों देखते हैं जिसे जैनिफर ने टब के उपर बान दिया था वो आदमी जैनिफर से बहुत माफी मांगता है वो कहता है मुझे माफ कर दो लेकिन जैनिफर अपना बदा लेना चाहती थी वो से उसे बाद टब में डुबाती है और उस बाद टब में वो एसिद डाल रहती है बाद टब के उपर दो लकडियों के सारे वो लड़का लेटा हुआ था लेकिन जैनिफर उसमें से एक लकडी हटा देती है और अब वो लड़का बाट टब में गिरने लगता है और वो बाट टब एसिद से भरी हुई है वो लड़का पानी में गिर जाता है वहाँ गिरने के साथ ही उसका चेहरा जाल जाता है वहीं दूसरे दरफ हम लोग स्टैनली को देखते हैं जिसकी हालत बहुत बुरी हो चुकी थी चील और कवगा यहां आकर उसके चेहरे को नोचते हैं चील उसके आँखों को नोचकर खा गए थी उससे बहुत दर्द होता है और वो इस दर्द से यहां मर जाता है इसके बाद हम लोग स्टेनली के दोस्त को देखती है जो की एसिड में दी रहा था जैनिफर जब उसे बाहर निकालती है तब उसका चेहरा बिल्कुल सर्चुगा था इसके बाद जैनिफर अच्छे से तयार होती है और वो उस गैस स्टेसन पर चली जाती है जहां पहले बार वो तीरों लड़के उससे मिले थी जैनिफर जब वहाँ पहुंचती है तब जोनी उसे देखता है जोनी उसे देखकर उसके तरफ बढ़ता है लेकिन जैनिफर अचानक एक लोहे के रटसोज उस पर वार करती है और उसे मार कर बेहोस कर देती है उसे लाकर एक जग़ा पर बान देती है ये वही जग़ा होती है जहां इन लोगों ने जैनीफर के साथ गलत किया था जैनीफर उसके साथ वैसा ही करती है जैसा जोनी ने उसके साथ किया था जैनिफर एक एक करके जौनी के सारे रांत उखाड देती है और वो एक बड़े से कैंची लेकर उसके पार्स को काट जाती है और वो उसके पार्स को काटने के बाद उसे उठा कर उसके मुझ में डाल देती है वो दर्द से वही पर मर जाता है इसके बाद अब सिर्फ दो लोग बचे थे एक था वो पलंबर और दूसरा था सरीफ पलंबर को उसने पहले से ही पकड़कर रखा था इसके बाद वो सरीफ इधर में जाती है और वो उसकी बैटी को किड्नेप कर लेती है सरीफ जो ये बाद जानता है तब वो जल्दिस अपने गाली पर बैटता है तब जैनिफर पीछे उसके गाली में बैट जाती है और उसके सर पर वार करके उसे बेहोस कर देती है जब सेरीफ को होस आता है तब वो देखता है वो एक टेबल के उपर बढ़ा हुआ है और वो पलंबर भी एक कुर्षी में बैठा हुआ है जो कि अभी बेहोस है जैनिफर एक गन को पलंबर के हाथों में इस तरह बانती है कि जैसे ही पलंबर अपने हाथ को हिलाता वो गन फायर हो जाती वो पलंबर भी गन के सीधह में बैठा था सारे सिटप को कम्पलीट करने के बाद जनिफर बाहर आकर बैड़ जाती है और वो पलंबर के होस में आने कर वेट करती है पलंबर को जैसे ही होस आता है वो अपने हाथ को हिलाता है तब ही गन फायर हो जाती है जो कि सरिफ के पिषय से हुए आगे से निकल जाती है और सिळा जाकर पलंबर को लगती है और यहीं पर पलंबर और सरिफ की मोठ ऊज़राती है बाहर जैनिफर जैसे ही गुली की आवाद सुनती है वो बहुत खुस होती है क्योंकि उसने उन सारे लोगों को माल दिया था, जीनों ने भी उसके साथ गलत किया था, और यहीं पर ये मोवी खत्म हो जाती है।